हेलो डियर स्टूडेंट, हमारा जो लास लेक्चर था उसमें हमने बात किया Absolute Error, Mean Absolute Error, Relative या Percentage Error के बारे में हमने एक क्वेस्चन के थूरू ये भी देखा कि हम इनको निकालते कैसे हैं निकाल कैसे सकते हैं, उमीद करता हूँ आप सब को समझाया होगा मैंने आपको तीन क्वेस्चन भी दिये थे, Assignment की फोर्म में करने के लिए हालांकि उनके solution किसीने मेरे पास post नहीं किये, जो की बहुत ही बुरी बात है ठीक है, धानकना अपना काम टाइम से करो और टाइमली Assignment को solve करके भेजें, प्लीज आज हम आगे बढ़ते हैं एक step और आज हम बात करेंगे combination या propagation of error की, सबसे पहले इसका मलब समझते हैं propagation, propagation क्या, propagation का मलब है एक quantity से दूसरे quantity के अंदर error का, मलब error का move करना, जाना, कैसे जाएगा एक example ले लेता हूँ, मान लिजीए मैं जनरल से example आएडिया भी तुम्हें लग जाएगा माल लिजी मेरे पास में एक धागा है, ठीके ना और इसकी length मैंने measure कर ली 5 और एक का error आगया point का, 0.1 का error आगया 5 plus minus 0.1, यानि कि या तो 5.1 cm measure कर गया मैं इसकी length को गलती से, या 4.9 मेरे पास एक दूसरा धागा है, ठीके ना, इसकी length मैंने जल्दबाजी में measure कर ली 4 plus minus 0.1 cm, यानि कि या तो 4.1 या तो 3.1, मैंने क्या किया, इन दोनों धागों को जोड़ दिया अब obvious सी बात है, जब इसकी reading में error है, इसकी reading में error है, तो answer में भी तो error जाएगा, अब बात यह है, कि ये error in individual reading से answer के अंदर कैसे propagate होगा, कैसे flow होगा, move कैसे होगा, मेरे खाल से आपको समझा आ गया होगा, कि मैं कहना क्या चाहरा हूँ, मैं कहना कुछ यह चाहरा हूँ, कि आपके पास दो quantity है, individual, और दोनों के अंदर error है, अगर आप उन दोनों quantity को जोड रहे हो, घटा रहे हो, या multiply कर रहे हो, या मालिजे divide कर रहे हो, तो वो error जो है, वो answer के अंदर किस तरह से flow होगा, किस तरह से propagate करेगा, आज हम उसकी बात करेंगे, ठीके तो टापिक का नाम है combination या propagation of error, तो अभी हम combination या propagation की बात करते हैं, देखिए, तो देखिए, एक चीज तो आपके बिल्कुल समझ में आ गई, कि error का combination या जो propagation है, वो चार टाइप का होगा, अब चार टाइप में कौन से टाइप आएंगे, देखिए, पहला तो टाइप हो जाएगा, error in summation, sum, दूसरा टाइप हो जाएगा, error in subtraction, सब लिख देता हूँ, आप complete लिख लेना, तीसरा टाइप हो जाएगा, error in multiplication, मल लिख देता हूँ, और चोथा टाइप हो अब हम इनके उपर अपना फोकस करेंगे, चलिए, सबसे पहले मैं देखता हूँ, error in summation क्या होगा, पड़े ध्यान से समझना है, summation को मैं समझाऊँगा, subtraction आपको अपने आप करना है, ठीके ना, तो सबसे पहला case देखते हैं कि error in summation, summation में error कैसे propagate करेंगा, अब कुछ इसको ऐसे समझ लिए, मान लीजिए, मेरे पास में दो quantity हैं, A and B, और इन दोनों को जोड़ करके, मेरे पास में क्या रहा है, एक result आ रहा है, X, ठीके ना, तो मैं क्या लिख सकता हूँ, मैं लिख सकता हूँ कि मेरे पास में जो X है, वो बराबर है किसके, A प्लस B के, लिख सकता हूँ यह, इसमें तो कोई प्राबलम नहीं है, मेरी पहली एक्वेशन बनके, अब मान लिजिए, जल्द बाजी में, मेरे पास में A के अंदर कोई एरर आ गया, और A हो गया, प्लस माइनस डेल्टा A, डेल्टा रिपर्रेजेंट एरर, B के अंदर एरर आ गया, और B हो गया, प्लस माइनस डेल्टा B, ओवियस्जी बात है, अगर A और B में एरर आ गया, तो X में भी एरर आएगा, क्या हो जाएगा, X प्लस माइनस डेल्टा X, अब फाइनल आंसर मेरे पास में क्या बनेगा, देखिए, अब X में एरर आ गया, तो मैं लिख सकता हूँ, X प्लस माइनस डेल्टा X, X में एरर आ गया, पहली में मैंने ये वैल्यूस पुट कर दी हैं, पहली कोशन में, इस इकल्स टू, A क्या बन गया, A प्लस माइनस डेल्टा A, A, ठीक है, प्लस में, बीच में प्लस का साइन था, यहां देखो, B क्या बन गया, B प्लस माइनस डेल्टा B, ठीक है, अब यहां से देखिए, मैं यहां से क्या गर सकता हूँ, X प्लस माइनस डेल्टा X is equal to, मैं इस ब्रैकेट को ओपन कर लेता हूँ, A, प्लस माइनस डेल्टा A, प्लस में B, प्लस माइनस डेल्टा B, ठीक है न, अब मैं इन दोनों को, A और B को देखिए, A और B को मैं एक साथ लेता हूँ, तो मिरे पास में equation क्या बन जाएगी, मैं यहीं से आगे solve कर देता हूँ, मेरे पास में equation बन जाएगी, X, प्लस माइनस डेल्टा X is equal to, A, प्लस B, प्लस माइनस डेल्टा A, प्लस माइनस डेल्टा B, अब from equation first, A प्लस B मेरा किसके बराबर है, A प्लस B तो मेरा X के बराबर है, तो मैं A प्लस B की जगे क्या पूट कर देता हूँ अबना X, प्लस माइनस डेल्टा A, प्लस माइनस डेल्टा B, X से मेरा X कट गया, तो प्लस माइनस डेल्टा X is equal to, दोनों में से प्लस माइनस में बाहर कॉम्मन निकाल देता हूँ, क्या बन जाएगा, डेल्टा A प्लस डेल्टा B, ठीक है ना, इसका मेलब, एरर क्या हो जाएंगे दोनों के, एड हो जाएंगे, ठीक है, तो ये मेरा आ जाएगा, फाइनल रिजल्ट, ठीक है, अब देखिए, इस फाइनल रिजल्ट को यूज कैसे करेंगे, अब वही एक्जाम्पल ले लेते हैं, मालीजे मैं कहा दूँ, एक लेंथ है अपने पास में, 5 प्लस माइनस 0.1 सेंटिमीटर, अगली लेंथ है, L24 प्लस माइनस 0.1 सेंटिमीटर, दोनों को जोड दिया, वही दोनों धागों को जोड दिया, फाइनल रिजल्ट बताओ, तो देखिए, फाइनल रिजल्ट क्या बनेगा, फाइनल रिजल्ट में क्या होगा, एक तो होगी, फाइनल लेंथ, L, क्या जाएगी, दुनों की, बिना एरर के पार्ट को एड़ कर देते हैं, 5 प्लस 4, कितना आगया, कितना आगया, फाइनल रिजिल्ट कै बनेगी, फाइनल रिजिल्ट बनेगी, L, फाइनल आइनल अंसर क्या है, 9, L की वैलू तो 9 लिख दी, रिजिल्ट कितनी है, फाइनल अंसर आजाएगा, ठीक है, उमिद करता हूँ, आपको समज आया होगा, फिर से एक बार देख लिजे, देखिए, समेशन में एरर कैसे प्रोपेगेट करेगा, मालो मेरे पास में दो क्वेंटिटी है, A और B, तो X is equal to आ जाएगा, A plus B, A के अंदर एरर आ गया, plus minus delta A, B के अंदर एरर आ गया, plus minus delta B, X के अंदर एरर आ गया, plus minus delta X, ठीकिना, अब हमने delta A, plus में B, plus minus delta B, तो X plus minus delta X आ जाएगा, A plus minus delta A, plus B, plus minus delta B, अब अगर आप यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर देखेंगे, तो X plus minus delta X, A और B मैंने एक साथ लिए, दोनो, A plus B, और यह आ जाएगा, आपके पास में, plus minus delta A, plus minus delta B, ठीक है, अब देखिए, A plus B तो मेरा किस के बर प्लस ब्राबर था तो मैंने क्या कर दिया a प्लस b की जगह पर अपना x लिखती है x से x मेरा कट गया यह मेरा result आ गया यानि कि error का answer जो है मेरे पास में वो यह आ गया ठीके ना अब apply कैसे करेंगे मान लो मैंने का आपके पास में 2 धागे हैं दोनों को जोड दिया आपने पहले धागे के अंदर आपके reading थी 5 और 0.1 दूसरे धागे में थी 4 और 0.1 दोनों को जोड दिया 5 और 4 ब्राबर है 9 तो प्लस मैनस डेल्टा 10 आ अजएगा प्लस मैनस बाहर निकल गया आजएगा 0.2 का error तो यह फाइनल द striking है तो यह था error in sum अब आप क्या करेंगे अब आप वीडियो को post करेंगे और error in subtraction निकालेंगे निकालने के बाद में आप वीडियो को फिर से College continue करेंगे और मैंच करेंगे कि आपका result और मेरा result सेम है कि नहीं कि अप्र प्रशिजर जो है अपना error in subtraction का same है वही है दो a, b और final answer है x तो x इस बार किसके बराबर आ जाएगा a minus b के पहले equation अब देखिए x में कोई error आ गया sorry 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 पहले a और b में कोई error आएगे तभी तो answer में error आएगा तो a में कोई error आ गया a plus minus delta a b में कोई error आ गया b plus minus delta b तो x में भी कोई error आ जाएगा x plus minus delta x तिनो values equation 1 में substitute कर देता हूँ x plus minus delta x बराबर आ जाएगा a plus minus delta a के plus sorry sorry बीच में minus sign है bracket लगा ले ना बीच में है minus sign minus में b plus minus delta b के ठीक है ना यहां से x plus minus delta x is equals to देखिए a यह है minus b bracket open करेंगे तो a minus b बन जाएगा plus minus दोनों में से common ले ले लेता हूँ मैं अंदर क्या बचेगा delta a plus delta b a minus b मेरा किसके बराबर है a minus b तो मेरा x के बराबर x लिख दिया plus minus delta a plus में क्या आ जाएगा delta b x से मेरा क्या हो जाएगा x cancel out हो जाएगा plus minus delta x is equals to क्या बन जाएगा मेरे पास में plus minus delta a plus delta b तो यह मेरा आ जाएगा error और यह error किसके अंदर आएगा मेरा subtraction के अंदर तो अगर आप यहाँ पर देखें तो error in summation का जो result था वही किसका result है error in subtraction का result है ठीके ना और यहाँ से एक और जुरूरी बात मैंने आपको पहले भी बताई है error can't be subtracted ऐसा नहीं हो सकता है कि दो quantity में error आ गया और आपने उन दोनें को घठा दिया error कभी घठते नहीं है एक बार अगर आपके पास error आ गया तो समझे वो आ गया whether it is positive or negative जो आ गया वो आ गया ठीक है तो error can't be subtracted error घठ नहीं सकते तो यही mathematically भी हमारा प्रूव हो गया कि error जोडेगा यह था error in subtraction वीडियो काफी lengthy हो जाएगा आने वाली वीडियो में हम देखेंगे error in multiplication और error in division thank you have a great day